हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं चैनल फ्रेंड्स आज में दो कुलर में बहुत ही प्यारा सा सुन्दर्शा डोर मैट बनाएंगे उसके लिए मैंने पुरानी चुन्ने ले लिया है और उसके मैंने एक एक सेंटिमेटर चोड़ी पटिया काट ली है इस तरह से देखेगा ये मैंने दो चुन्ने ले ले हैं आपके पास अगर पुरानी शाड़ी है तो आप उससे भी बना सकते हैं इसे आप उनसे भी बना सकते हैं इसे आप पूजासर में यूज कीजिए डोर मैट में यूज कीजिए अगर आप इसे उनसे बनाए तो टेबल मैट में यूज कीजिए तो देखेगा इस तरह से बहुत ही प्यारा सा हमारा यह डोर मेट बन के आएगा तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं बनाने के लिए देखेगा हम यहां पर फंदे डालेंगे तो यहां पर मैं देखे किस तरह से फंदे डालेंगे बिल्कुल सिंपल तरीके के बिगनर भी इन फंदों को आसानी से डाल सकते हैं, इस तरह से देखेगा, ऐसे हम फंदे डालेंगे, इस तरह से नोट बनाएंगे, इस तरह से हमने नोट बना लिया है, तू देखेगा, एक फंदे, दो, तीन, चार, पाच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, यह देखेगा, यहाँ पर मैंने सोला फंदे डाले हैं, तो मैं सोला फंदे से बनाऊंगी से, इसमें आप प्रू के मल्टिपल में फंदे डाल कर, जितना मर्जी बड़ा बनाना चाहें, बना सकते हैं, तो देखेगा, सोला फंदे डालने के बाद हम इसे किस तरह से बनाए हैं ऐसे कि देखिए समेय को बनाना अपों असान है बहुति आसानी से आप इसे बना लेंगे तो देखिए गां इस तरह से हम फंदे उतारेंगे कि फ़स्ट प início थोडह सा धेरे देली उतारेंगे क्योंकि इस तरह कि जिब हमou तो अगर हम जल्दबाजी में बनाएंगे तो हमारे फंदे लूज हो सकते हैं इस तरह के तो देखिएगा लाश्ट तक हम पूरी रो उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लेट कर लेंगे देखिएगा आप 2 के मल्टिपल में से 20 फंदे से बना लें 18 फंदे से बना लें 22, 24 जो 2 के जोड़े के साब से फंदे डालें तो इसे आप जितना मर्जी बढ़ाया चूटा बनाना चाहें बना सकते हैं इस तरह से देखिएगा यह देखिएगा हमने पूरी रो बना ले हैं आप देखिएगा फस्ट पंदा उतारेंगे ऐसे पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे ऐसे और पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरह से देखिएगा यह देखिएगा यह देखिएगा हमने पूरी रो उतार ली है अब हम फस्ट पंदा उतारेंगे इस तरह से पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा चोदा फंदे बनाए वापिस ही से पलट जाएंगे इस तरह से दो फंदे छोड़ देंगे दो के जोड़े के साथ से फंदे डाले और दो दो फंदे छोड़ते वे जाना है अब देखिएगा इस फंदे को उतारेंगे इस तरह से और पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बुन लेंगे सीधी साइड से हमें कुछ भी नहीं करना है सीधी साइड से ऐसे ही बनाते हैं जाएंगे तो देखिएगा इस तरह से देखिएगा अब हम आ गई है उल्टी साइड तो यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट फंदा इस तरह से उतार लेंगे पट्टी को अपनी तरफ लेंगे यह फर्स्ट वाला फंदा हमें एक बार बुनना है और एक बार उतार लेना है तो उससे हमारी किनारी इस तरह से बन के आएगी देखिएगा तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बारा फंदे बनाए दो फंदे छोड़ देंगे और वापी से यहीं से पलट जाएंगे इस फंदे को उतार लेंगे और पूरी स्लाइ उल्टा-उल्टा बना लेंगे इस तरह से देखिएगा ऐसे फिर से देखिएगा फस्ट वाला फंदा ऐसे उतारेंगे इस तरह से पट्टी को अपने तरफ लेके उल्टी उल्टी स्लाइयों से इसे बना लेंगे और दो फंदे फिर से छोड़ देंगे वापी से इसे पलट जाएंगे देखिएगा फस्ट वाला उतारेंगे इस तरह से पूरी स्लाइड उल्टा उल्टा बन लेंगे तो देखिएगा ऐसे ही हम दो-दो करते हुए सवी फंदे छोड़ देंगे या तपर दो फंदे रहने तक इन्हें छोड़ते हुए जाएंगे तो चलिए मैं बना लेती हूं यह तक फिर दिखाती हूं तो देखिए फस्त फंदा इस तरह से उतारेंगे और दो फंदे बना लेंगे दो फंदे फिर से छोड़ेंगे वापी से इन्हें से पलट जाएंगे फर्स पंदा इस तरह से उतारेंगे और इस पंदे को बना लेंगे देखिएगा हमने दो दो करते वे दो च्यार छे आठ दस बारा चोदा सोला सोला के सोला फंदे इस तरह से आमने छोड़ दिये है ऐसे ठीक है देखिएगा अब हमें क्या करना है इस फंदे को उतारेंगे पटी को अपनी तरफ ले लेंगे और जो जो दो दो करके हमने फंदे छोड़े थे सभी फंदे बना लेंगे देखिएगा इस तरह से लास्ट तक सभी बंदे बनाएंगे ऐसे ऐसे बना लेंगे देखिएगा अब देखिएगा इस पंदे को उतार लेंगे पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे पुरिया पर इदर्शे भी इस पूरिश लाए को उतार लेंगे इस तरह से लास्ट तक बुल लिया है अब देखिएगा यह हमारी यहां पर एक कली बनके आ गई है इस तरह से यह हमारी सीदी साइड है और यह ओल्टी साइड है तो एक कली और हम इसी कलर से बनाएंगे एक कलर से हम दो-दो कली बनाएंगे तो इस तरह से देखिएगा इस पटि को हम अंदर की साइड ऐसे लपेट लेंगे इस तरह से ऐसे लपेटेंगे ऐसे लपेटने के बाद देखेगा first बंदह हम उतार लेंगे ऐसे और पती को अपनी तरफ ले लेंगे इस तरह से फोल्ड करने के बाद देखेगा अंदर की साइड़ी से ऐसे फोल्ड कर लेगो और पट्टी को आपने तरफ ले लेंगे और यहाँ पर देखेगा फिर से हमें वही रिपीट करना है चोदा फंदे बनाएंगे और दो फंदे चोड़ देंगे यह देखेगा लास्ट के दो फंदे चोड़ देंगे और वहाप इस यह से पलट जाएंगे फर्स्ट फंदा ऐसे ही उतारेंगे बेगेर बुना और पोरिस लाइक उल्टा-उल्टा बुन लेंगे तो यह देखेगा एक कली हमारी बनके आ गई है जिस तरह से हमने इस कली को बनाया है वैसे ही हम इस कली को भी कंप्लीट कर लेंगे इस कली को कंप्लीट करने के बाद हम इसमें सेकंड कलर एड करेंगे तो चलिए मैं इस कली को बना लेती हूँ देखेगा यह पर देखेगा फर्स्ट फंदा हर बारा में इस तरह से उतारना है और पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे देखेगा दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा 12 पंदे बनाए दो फंदे छोड़ेंगे और यहीं से पलट जाएंगे दो-दो करते हुए अम इस फंदे छोड़ने ह्याम तो दो-दो करते हुए हम लाष्ट तक सबी फंदे छोड़देंगे उसके बाद देखेगा फिर हम इसायकिंड कलर लगाएँगे जो फंदे जिस तरह से बनाते वे जाना है फिर से देखेगा फस्ट बंदा इस तरह से उतार लेंगे पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे और दो दो करते वे हम फंदे छोड़ कर इस कली को मैं बना लेती हूँ आगे दिखाऊंगी कि कैसे बनाना है देखेगा इस तरह से हम कली बन क्या गई ये साफ दिखाए दे रहा है एक कली हमारी ये और एक कली ये एक कलर से हम दो कली बनाएंगे तो देखिएगा अब हम कलर चेंज करेंगे तो कलर चेंज करने के लिए देखिएगा आप जो भी कलर आपके पास है वही कलर लगा लिजिएगा तो देखिएगा इस तरह से पट्टी को ले लेंगे, ऐसे, और इसको यहां से टाइट कर लेज़ेगा, इस पट्टी को उस हाथ में दबाते हो चलेंगे, जब भी भी आप कलर एड़ करें, तो उल्टी साइड से ही करें, इस तरह से देखिए, इस तरह से देखिए, यहां पर फिर से हम सीधी साइड आ गए हैं, फर्स्ट बंदा उतार लेंगे इस तरह से, पट्टी अपने तरफ लेके, तीन, च्यार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, चोदा फंदे बनाए, यहीं से पलट जाएंगे, इसी तरह से दो-दो करते हुए, हमें फंदे छोड़ने हैं, तो अब हम दो कली इस वाले कलर से बनाएंगे, तो देखिएगा, इधर से पूरी श्लाइ, उल्टा-उल्टा बनने हैं, सीधी साइड से हमें, दो-फंदे इच्छे की साइड छोड़ने हैं, देखिएगा, आग्ये से हमें यहां से कुछ भी नहीं करना, यहां से दो-फंदे छोड़ते वे जाना हैं, आइसे, देखिएगा, एक बार फिर शे बता देते हूं, फंदे उतारेंगे, पट्टी को अपने तरफ ले लेंगे, ग्लास्ट के, यह देखिएगा, दो-फंदे हम फिर से छोड़ेंगे, यहीं से वापिस मुड़ जाएंगे, तो देखिएगा, जिस तरह से यह दो-फंदे छोड़ते हूं, हमने इन दो कली को बनाया है, उसी तरह से हम इस दो कली को भी बना लेंगे, तो बनाते भी हम इस मैट को कंप्लेट कर लेंगे, देखिएगा, फ्रेंड से, मैं आपको फिर से बताती हूं, यह मैंने 16 फंदे से बनाया है, आप इसे दो के जोड़े के इसाब से फंदे ले, जैसे दो-दो फंदे हमें छोड़ने हैं, तो जोड़े के इसाब से फंदे और जितना मर्जी बड़ा बनाना चाहें, बना ले, तो देखिएगा, इसी तरह से बनाते हूं, हमें दो-दो फंदे छोड़ने हैं, इस साइड, और आगे से हमें कुछ भी नहीं करना है, दो-दो फंदे, इसी तरह से अपनी पूरी स्लाई बनाते हूं, यहां पर दो-दो फंदे छोड़ते वे जाएंगे, लास तक सूला फंदे रहने तक सभी फंदे छोड़ देंगे, एक कलर से दो कली बनाएंगे, जैसे हमने पिंक कलर की दो कली बनाई है, उसी तरह से बलू कलर की भी दो कली बनाएंगे, उसके बाद इसी तरह हम इस पूरे डोर मैट को करेंगे तो चलिए complete करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारा ये डूर मैट बनके कैसा है फ्रेंड्स वीडियो बताने का तरीका अच्छा लगता है मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए साथ में जो बैल आइकोन है उसे प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचके कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको प्यारा सा टोर मैट कैसा लगा तो देखिएगा अपने फ्रेंट्स ग्रूप में ज़ादा से ज़ादा सेर कीजिए तो देखिएगा इसी तरह से हम बनाते वे जाएगे और जो यह हमारी पट्टी है इस पट्टी को डेखिएगा अंदर की side ऐसे Fold करते वी जाएंगे इस तरह से fold कर लेंगे हम ऐसे इस तरह से fold कर लेंगे अब तो इसी तरह से बनाते वी इसे complete कर लेंगे तो चलिए complete कर लेती हो आगे फिर देखाओं